नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजकुमार, स्वागत है आपका क्रैक एसएससी विद राज में। गाइस, पिछले video में मैंने SSC CHSL 2018 की एक्सपेक्टेड जो फाइनल कट ऑफ है वो बताई थी। उस video में थोड़ी सी गलती हो गई मुझसे, ठीक है। उसमें एक फैक्टर जो है हम मिस कर गए। वो फैक्टर क्या था, उसमें मैंने बताया कि मैंने कैटेगरी वाइज बता दिया था कि यूआर में कितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और कितने जो है वैकेंसीज हैं। लेकिन उसमें एक दिक्कत क्या हो गई, मैंने ये नहीं बताया कि जो ओबीसी वाले हैं, एससी वाले हैं, एसटी वाले, जितने भी कैंडिडेट जो यूआर से यूआर की कट ऑफ को फाइनल करेंगे वो भी तो यूआर की सीट ही घेरेंगे, ठीक है। वो यूआर की सीट को ही जो है कंसीडर करेंगे। तो इसलिए जो है यूआर की कट ऑफ में जो है थोड़ा फ़र्क दिखने को मिलेगा आपको। जो यूआर की मैंने कट ऑफ बताई थी वो थोड़ी सी अब बढ़ जाएगी। पहले मैंने 98 से लेके 203 तक बताई थी, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा जो है इंक्रीमेंट हो जाएगा, तो वही इस video में देखेंगे, ठीक है। एक, एक स्टूडेंट का कमेंट आया था नीचे, तो उसने मुझे बताया कि ये चीज़ें जो है मिस कर दी, तो मैंने भी ध्यान दिया कि हाँ यार ये चीज़ें जो है मिस हो गई मुझसे उस video में। बाकी वो video मैं ऊपर आई बटन पे आपको लिंक दे दूँगा, वहाँ से देख लेना। पूरा एनालिसिस है उसमें, 14-15 मिनट की वीडियो आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा, वो वीडियो ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो इस video में मैं डायरेक्ट जो है आपको कट ऑफ बताने वाला हूँ, लेकिन इसके पीछे जो एनालिसिस है वो मेरी फर्स्ट video में है, तो वो वाली वीडियो जाके आप ज़रूर देख लेना। बाकी यहाँ पे जो है ज़्यादा फ़र्क कट ऑफ में नहीं दिखेगा, बस यूआर की कट ऑफ थोड़ी बढ़ जाएगी और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ में हो सकता है कि एक दो नंबर कम हो जाए, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो देखिए वहाँ पे मैंने जो यूआर में कैंडिडेट्स जो सेलेक्ट हुए वो चौंतीस सौ अट्ठावन हुए थे और वैकेंसीज थी उनतीस सौ उनचास। लेकिन इसमें से ओबीसी वाले बच्चे, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी वाले बच्चे भी तो यूआर, यूआर में की जो कुछ, कुछ बच्चे जो हैं वो सेलेक्ट होंगे यूआर वाली वैकेंसीज में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है यूआर की जो, यूआर की जो फाइनल कट ऑफ है वो थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएगी, वहीं ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ जो है नीचे गिर जाएगी। बाकी, बाकी में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आने वाला है, आएगा भी तो एक दो नंबर का ही फ़र्क आएगा, बाकियों में कोई फ़र्क नहीं आने वाला, बाकी सारी की सारी सेम रहने वाली है। लेकिन यहाँ पे यूआर की थोड़ी बढ़ सकती है, ओबीसी की एक, एक दो नंबर कम जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की एक दो नंबर कम जा सकती है, ठीक है। जो मैं मेरे हिसाब से जो मैंने कट ऑफ उस बताई थी कि गाइज़ वहाँ पे मैंने जो है बस ये बताया था कि यूआर से जो सेलेक्ट हुए हैं वो चौंतीस सौ अट्ठावन हुए, लेकिन साथ के साथ ओबीसी वाले जो कैंडिडेट हैं जिनके ज़्यादा मार्क्स होंगे वो यूआर से सेलेक्ट होंगे, ऐसे ईडब्ल्यूएस वाले जो जिनके अच्छे मार्क्स हैं वो भी यूआर से सेलेक्ट होंगे। तो यहाँ पे जो उनतीस सौ उनचास वैकेंसीज हैं इसमें जो है ओबीसी, एससी, एसटी वाले कैंडिडेट्स भी अपने नंबर यहाँ पे अपनी सीट पक्की करेंगे, तो इसलिए यूआर की कट ऑफ थोड़ी सी और ज़्यादा जाएगी, लेकिन ओबीसी में फिर वहीं थोड़ी सी कम हो जाएगी। चलो देखते हैं अगली स्लाइड पे।
तो ये देखो यहाँ पे मैंने बताया था ये टीयर टू की जो कट ऑफ गई थी वो 190.33 गई थी। अब जो है फाइनल कट ऑफ 202 से 207 के बीच जा सकती है। बिल्कुल गाइस 207 से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगी। 207 पे आपकी एक जॉब 100 परसेंट पक्की है, अब चाहे वो पीएससी हो या एलडीसी में हो, ठीक है, वो आपकी प्रेफरेंस के हिसाब से है, लेकिन एक जॉब आपको मिल जाएगी। 207 से ज़्यादा तो कभी नहीं जाने वाली है 2018 वाले में, ठीक है। ये कौन सा है? 2018 वाला सी एच एस एल है, ओके, इस चीज़ का ध्यान देना। ऐसे ही ओबीसी की जो है, अब देखिए दो नंबर हो सकता है वो कम चली जाए और लास्ट जो है 195 तक जा सकती है, ठीक है। बस इतनी ही कट ऑफ जो है ओबीसी की रहने वाली है। जो लोग बोल रहे हैं कि 200 नंबर जाएगी ओबीसी की, 200 प्लस या 198, 199 इतनी जाएगी, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। ओबीसी वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं 195 पे अपना सिलेक्शन ले लेंगे और बाकी 188 से भी जो है ज़्यादा से ज़्यादा 195 जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट देखिए उनकी 180 से 185 इतनी ही रहने वाली है, बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। एससी में भी देखिए सेम 170 से 175 ही रहने वाली है। एसटी में भी वन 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 सिक्सटी फाइव से 170 के बीच रहने वाली है। इसकी देखिए टीयर टू की कट ऑफ आप देखते चलिए साथ के साथ और यहाँ से कंपैरिजन करते चलिए। पिछली स्लाइड में देखिए, जैसे यहाँ पे देखिए ओबीसी में कितने से पाँच हज़ार तिरानवे और सतानवे स्टूडेंट जो है डीवी के लिए सेलेक्ट हुए। अब इसमें वैकेंसी कितनी थी? नौ सौ बयानवे। तो देखिए इसमें से कुछ स्टूडेंट्स आप ऐसे मान के चलिए 400 से 500 स्टूडेंट हो सकता है यूआर को क्वालिफाई करें, यूआर की वैकेंसीज यूआर वाली कट ऑफ को क्वालिफाई करें, तो बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनके थोड़े चांसेस बढ़ जाएंगे। इसलिए यहाँ पे जो है दो से तीन नंबर कट ऑफ नीचे चली जाएगी, जो मैंने पहले प्रेडिक्ट की थी, जो मैंने पहले कट ऑफ बताई थी, ठीक है। सेम बाकी सभी कैटेगरीज में ऐसे ही होने वाला है। यहाँ से एस सी एस टी से थोड़े कम स्टूडेंट्स जाएंगे, लेकिन इन इसलिए इनकी कट ऑफ में ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन बाकी तीन जो हैं इसके स्टूडेंट्स अच्छे खासे जो है अच्छे अमाउंट अच्छे नंबर में यूआर को कट क्लियर करेंगे, इसलिए इनकी इनकी फाइनल कट ऑफ में थोड़ा सा फ़र्क देखने को मिलेगा। फ़र्क भी क्या कि यूआर में थोड़ी सी कट ऑफ बढ़ जाएगी और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में एक दो नंबर हो सकता है कम चली जाए, ठीक है। बाकी आप ईएसएम की देख सकते हैं 110 से 120 के बीच में जा सकती है। वीएच की देखिए 135 से 140 के बीच में फाइनल कट ऑफ। एचएच की 110 से 100 से 110 के बीच तक जा सकती है। पीडब्ल्यूडी की ज़्यादा नहीं बढ़ेगी क्योंकि बहुत ही कम कैंडिडेट जो है जो है डीवी में सेलेक्ट हुए। यहाँ पे देख लीजिए कितने कैंडिडेट, 35 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, वैकेंसी 32 है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ नहीं बढ़ेगी, इतनी ही कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। तो गाइज ये बस कट ऑफ का एनालिसिस था। बस एक फैक्टर हम भूल गए थे, वो क्या था कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी के जितने भी जो कैंडिडेट है जो यूआर को क्वालिफाई करेंगे वो जो है यूआर की फाइनल कट ऑफ को बढ़ा देंगे। मैंने जो बताया था वो थोड़ा सा थोड़ा सा मैं, मैंने ध्यान नहीं दिया उस चीज़ पे, मैंने सिर्फ डेटा बनाया और उसको एक्सप्लेन कर दिया था, लेकिन इस चीज़ को मुझे कंसिडर करना चाहिए था जो इस video में कंसिडर कर रहा हूँ, तो इसको थोड़ा ध्यान से देख लेना, ठीक है। और अगर आपको पूरी वीडियो समझनी है अच्छे से किस तरीके से मैंने एनालिसिस किया, तो पार्ट वन जो है इसका ऑलरेडी मैंने अपलोड कर चुका हूँ चैनल पर, उसको देख लेना। उसके बाद आप इस पे आएंगे तो आपको बहुत आसानी से चीज़ें समझ आएंगी, ठीक है। यूं ही मतलब वीडियो को ऐसे ही एनालाइज करने मत लग जाना, पहले पार्ट वन देख लेना, उसके बाद इस पे आना, ठीक है। तो I hope अब समझ आ गया होगा आपको, जो फैक्टर था वो मैंने कंसिडर कर लिया, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर सकते हैं आप, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी चैनल को, चैनल से जुड़ लेना बिल्कुल आप, ठीक है। अब सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे पहले मिल जाती है, बाकी सारी चीज़ें मैं यहाँ एक्सप्लेन करता ही रहता हूँ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपका कोई क्वेश्चन है, आपकी कोई पर्सनल क्वेरी है, आपको कुछ चीज़ जाननी है, आपको प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम हो रही है, कहीं से पता नहीं चल रहा है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं आपको तुरंत रिप्लाई दूंगा और आपकी जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करूंगा, ठीक है। बाकी आप मेरे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं, यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल सारा अवेलेबल मिलता है, ठीक है। So this is all in this video, thank you, JAI HIND.